Bank PO exams की जो english होती है उसके बेसिकली 5 fundamentals होते हैं। उनमें से अगर आपने 4 fundamentals के ऊपर भी काम कर लिया तो आपका स्कोर बहुत बढ़िया हो सकता है। तो पहले जानते हैं वो 5 fundamentals क्या हैं, उसके बाद आप उनमें से एक फंडामेंटल को स्किप कर सकते हैं जैसे कि मैंने किया था। लेकिन पहले मैं आपको 5 fundamentals बता देता हूँ कि 5 fundamentals आखिर हैं क्या। Study time. Study time आपको english को 1 घंटे से लेकर 2 घंटे तक देना है, डिपेंडिंग आपका लेवल क्या है english में। अगर आपकी english काफ़ी अच्छी है तो आप 1 घंटा या 1 घंटे से कम में भी उसे ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी english थोड़ी वीक है तो आपको ऑलमोस्ट 2 आवर्स english को देने पड़ेंगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि अगर आपकी english वीक है तो आपको Bank PO exams में काफ़ी दिक्कत होने वाली है, क्योंकि Bank PO exams में english एक बहुत मेजर रोल प्ले करती है। अगर IBPS या SBI की हम बात करें, RRB exams में फिर भी आप english को थोड़ा इग्नोर कर सकते हैं, पूरा नहीं कर सकते, थोड़ा बहुत इग्नोर कर सकते हैं। लेकिन IBPS and SBI in exams में english को इग्नोर करना बहुत बड़ी गलती है, क्योंकि english में क्या होता है कि मेजर मार्क्स आपके यहाँ से खिंच सकते हैं। मेंस में अगर आप देखा जाए तो मेंस का जो एग्ज़ाम होता है हमारा बहुत ज़्यादा टफ होता है, तो अगर उसमें english आपकी अच्छी है तो आपको बहुत ज़्यादा एज मिल जाता है। डिस्क्रिप्टिव में भी आपकी english यूज़ होती है, और तो और अगर इंटरव्यू आप english में दें तो काफ़ी अच्छा आपको माना जाता है। तो english को बेहतर कैसे करें, तो पहला फंडामेंटल तो ये हो गया कि आपको english को टाइम देना है। टाइम आपको देना है लगभग 1 से 2 घंटे, डिपेंडिंग आपका लेवल क्या है। आपका लेवल आपसे बढ़िया कोई एसेस नहीं कर सकता, आपने सबसे ज़्यादा टाइम अपने साथ बिताया है। रीडिंग, जो कि सेकंड फंडामेंटल है english का। अगर आपको Bank PO की english में अच्छा परफॉर्म करना है तो आपकी रीडिंग टॉप नॉच होनी चाहिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग पावर बहुत बढ़िया होनी चाहिए, आपको रीड करते करते चीज़ें समझ में आनी चाहिए, और आपकी रीडिंग की जो स्पीड है वो बहुत तेज़ होनी चाहिए। बहुत तेज़ इन the sense ये भी नहीं कि क्या बोलते हैं आप 2 मिनट में पूरा पैसेज पढ़ दें, नहीं, लेकिन कम से कम 5 मिनट के अंदर आप कम से कम एक पेज बड़ा पैसेज तो पढ़ ही दें, 5 मिनट से भी कम टाइम लेके, इतनी आपकी स्पीड मिनिमम होनी चाहिए। तो ऐसे इस चीज़ को आप कैसे बिल्ड कर सकते हैं, practice से ही बिल्ड कर पाएंगे जब आप क्या कहते हैं english की रीडिंग लगातार लगातार करेंगे। एंड लगातार रीडिंग करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, देखो आप एडिटोरियल्स पढ़ सकते हैं, आप न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, आप आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं। अगर आपको ये तीनों चीज़ें पसंद नहीं है तो आप वो वाले आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं जो आर्टिकल आपको पसंद है। जैसे आपको स्पोर्ट्स फील्ड में इंटरेस्ट है तो आप स्पोर्ट्स से रिलेटेड आर्टिकल्स पढ़ सकते हैं। अब मान लो आपको ये भी चीज़ें पसंद नहीं है, आपको बुक से पढ़ना पसंद है तो आप बुक से भी पढ़ सकते हैं, चाहे तो कोई स्टोरी बुक पढ़ सकते हैं, नॉवल पढ़ सकते हैं, या फिर कोई बुक जिनसे पैसेजेस वगैरह मिल जाए उन पैसेजेस से पढ़ सकते हैं। अगर आपको डायरेक्ट पैसेज ही मिल जाए तो वही बहुत बढ़िया है कि आप डायरेक्ट पैसेज ही पढ़ सकते हैं। अब बात अगर डायरेक्ट पैसेज की हो रही है, देखिए क्यों मैं कह रहा हूँ कि रीडिंग के लिए आप बुक भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कॉम्प्रीहेंशन टेस्ट 1800 क्वेश्चंस। तो मान लो अगर एक कॉम्प्रीहेंशन में 10-10 क्वेश्चन भी हैं तो 180 कॉम्प्रीहेंशंस आपको इस बुक में मिल रहे हैं। ऑलमोस्ट 180 कॉम्प्रीहेंशन आपको मिल जाएंगे अगर 10-10 क्वेश्चन हैं, और हो सकता है थोड़े कम क्वेश्चन हो, ज़्यादा क्वेश्चन हो, 7-8 भी हो सकते हैं। तो लगा लो मिनिमम 180 क्वेश्चन तो है, इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। ठीक है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। और दूसरी इसकी बढ़िया बात आपको बताता हूँ क्या चक्कर है। जैसा कि आप इस बुक में देख सकते हैं कि इसमें क्या कहते हैं, questions asked in the nationalised banks, IBPS PO, same SBI exam, ये देखिए RBI grade B, NABARD grade A and insurance exams। इसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं, तो ये समझो इसमें प्रीवियस ईयर के कॉम्प्रीहेंशंस भी हैं, तो आप लेवल समझ सकते हैं कि इसका लेवल जो है बिल्कुल एग्जाम लेवल का होने वाला है। ठीक है, मैं हमेशा से किरण बुक्स का बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ। मैंने अपने प्रिपरेशन के टाइम पे भी किरण बुक्स का यूज़ किया है। मेक नो मिस्टेक, मैंने ये english की बुक का यूज़ नहीं किया था। अब शायद ये बुक नहीं लॉन्च हुई है क्योंकि हमारे टाइम पर ये बुक नहीं थी। ये देखिए आप, जैसे यहाँ पे कॉम्प्रीहेंशंस आपके शुरू हो गए। The education sector in India is ferment hit by a worm long waiting to happen, the butterfly that flapped. तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें क्या बोलते हैं, पूरा का पूरा पैसेज आपका दिया हुआ है। आपको कोशिश क्या करनी है, आपको इतना बड़ा पैसेज, जितना भी बड़ा ये पैसेज आपको दिया है आपके सामने, रीडिंग स्पीड इतनी होनी चाहिए कि ये पैसेज आप लगभग 3 से 5 मिनट में पढ़ लें, इतनी आपकी रीडिंग स्पीड होनी चाहिए। एंड दूसरी बात देखो उसमें क्या है, meaning of difficult words, phrases. यहीं पे आपको वोकैब का भी काफ़ी सबको सामान वगैरह मिल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेजेस, वोकैबुलरी आपकी यहीं से बढ़िया हो रही है। एंड जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, वोकैबुलरी का जब भी कुछ मिले उसके बाद कोड बना लो। वोकैबुलरी की अभी आगे और हम बात करते हैं। तो इस तरीके से इसमें काफ़ी सारे कॉम्प्रीहेंशन है, 180, उससे आप काफ़ी हद तक आपकी practice हो जाएगी अगर आप इतनी सारी रीडिंग कर लेते हैं। वोकैब जो कि नेक्स्ट फंडामेंटल है english का। वोकैब इसका नेक्स्ट फंडामेंटल क्यों है? क्योंकि bank exams में आपके वोकैब काफ़ी पूछे जाते हैं, इसमें थोड़ा टफ टफ वर्ड्स आते हैं, तो आपकी वोकैबुलरी जितनी वाइड होगी आपका उतना अच्छा चांस है english में बढ़िया स्कोर करने का। वोकैब बढ़िया करने के तरीके क्या हैं, आपको जब भी जहाँ से भी कोई भी वोकैब मिले उसका मीनिंग तुरंत देख लो, उसके बाद उस वर्ड को, जो भी नया वर्ड आपको मिला है उस वर्ड से कुछ भी क्रिएट कर लो, कोई कोट या कोई भी चीज़ क्रिएट कर लो, क्योंकि जब कोई चीज़ आपकी क्रिएशन बन जाती है तो वो आप बहुत इजीली रिमेंबर कर पाते हैं लंबे समय तक के लिए। तो अगर आप english को बेटर करना चाहते हैं अपनी वोकैबुलरी को, तो जैसे ही आपको जहाँ से भी कोई भी वर्ड मिले अपना एक उसूल बना लो या अपनी एक आदत बना लो कि तुम्हें कभी भी कहीं भी कोई नया वर्ड मिलता है ना, उसका मीनिंग देख के तुम उससे एक कोट बना लेते हो या कुछ भी सेंटेंस वगैरह कुछ भी क्रिएट कर लेते हो। क्योंकि अगर तुम्हारे अंदर ये आदत नहीं है तुम्हारी english कैसे बेटर होगी, क्योंकि तुम्हारे अंदर सीखने की चाह नहीं है। तुम्हें सीखने की चाह डेवलप करनी पड़ेगी वोकैबुलरी को। तो वोकैबुलरी को सीखने की चाह जो है उससे ही तुम हर चीज़ वोकैबुलरी अपनी बेटर कर पाओगे। एंड वोकैबुलरी की अगर हम सोर्स की बात करें, ये तो चलो बात हो गई कि टीवी से देख लिया या और कहीं से देख लिया, लेकिन वोकैबुलरी का एक सोर्स कहाँ से मिलेगा जहाँ पे काफ़ी सारे सिनोनिम्स, एंटोनिम्स, ये सारी चीज़ें पता चल जाए। तो ये भी इस बुक में आपको अवेलेबल है। वोकैब जैसे कि मैंने आपको बताया हर कॉम्प्रिहेंशन के बाद आपको यहाँ पे वोकैब जो है अवेलेबल है। एंड इसके अलावा आपको और भी वोकैब मिलेगी, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स, इसका पेज नंबर क्या है 649, 322 क्वेश्चन सिनोनिम्स एंटोनिम्स। यहाँ पे देखिए इतने सारे वर्ड मीनिंग्स आपको दिए हुए हैं, ग्रेविटी, एग्रीमेंट, प्रपोजिशन, तो इतने सारे वर्ड्स आपको मिल जाएंगे, सफ्यूज, डिप्लीट, और ये काफ़ी अच्छे अच्छे वर्ड्स हैं। एंड क्योंकि ये एग्जाम्स में पूछे गए हैं तो ये ऐसा ही कोई भी फालतू वर्ड नहीं है, ये एग्जाम में आए वर्ड्स हैं। तो इससे आपको सोच सकते हैं कि आपको कितनी हेल्प मिल सकती है अगर आपको ये वर्ड्स याद हो जाएँ। देखो ऑब्वियसली इतने सारे वर्ड्स हर किसी को याद नहीं हो पाएंगे, लेकिन आपको क्या है इन वर्ड्स को देखते, इनको देखना है, फिर इनसे अपना इनका मीनिंग देख के फिर इनसे कोई कोड बनाना है। क्योंकि अगर आपकी वर्ड्स आपकी क्रिएशन में आ गए ना तो आपको वो चीज़ें ज़्यादातर बहुत लंबे समय तक याद रहती हैं। तो यही चीज़ आपको करनी है।
practice हर सेक्शन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। आपको चीज़ों की practice करना बहुत ज़रूरी है। अब इस चीज़ को लोग पूछते रहते हैं कि यार practice करने के लिए क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे, हमको क्वेश्चंस नहीं मिल पाते practice करने के लिए। तो ये जो बुक है इसमें आपके देख सकते हैं आप
practice के लिए आप देख सकते हैं वो कितने सारे क्वेश्चंस यहाँ पे अवेलेबल हैं। एरर स्पॉटिंग के 976 question, fill in the blanks 189 and fill in the blanks double space 541, cloze test के 1200 questions, jumbled sentences 621, phrase replacement 605, phrase meaning। तो इतने सारा आप इंडेक्स में देख सकते हैं। 6800 क्वेश्चंस आपके english में practice के लिए हैं। तो इतनी सारी practice आपकी यहीं से हो जाएगी। तो ये मैं सजेस्ट करता हूँ कि अगर आप ये बुक बाय करते हैं तो काफ़ी बढ़िया बुक ये आपको practice के लिए है। अगर आपने ये बुक बस बाय कर ली तो आपको english के लिए practice के लिए तो कम से कम कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है, एंड रीडिंग भी आपकी इसी से हो जाएगी। तो english के लिए ये बुक एक फुल पैकेज है जिसको आप ले सकते हैं।
Now last part पे हम आते हैं ग्रामर के लिए। ग्रामर को आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, जैसे कि मैंने भी स्किप किया था। इसका रीज़न क्या है, क्योंकि ग्रामर बहुत ही वाइड है, इतनी वाइड है कि यार मतलब उसके 500-600 रूल्स, उसके बाद हर रूल में एक्सेप्शन, लगभग 1000-1500 रूल्स ही रूल्स हो चुके हो जाएंगे। पढ़ने से बढ़िया अगर आप सिर्फ आपकी practice पे ध्यान है और आपकी रीडिंग, वोकेबलरी, बाकी ये चार फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है तो आप इस फंडामेंटल को स्किप कर सकते हैं। बट अगर आप ग्रामर पढ़ना चाहते हैं तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है, आपका शौक है, जेन्युइन शौक है तो बिल्कुल पढ़िए। लेकिन अगर आपको क्या है कि सिर्फ एग्जाम ही क्लियर करना है तो वो एग्जाम बिना ग्रामर के भी क्लियर हो सकता है। मैंने आज तक कभी ग्रामर नहीं पढ़ी एंड मैं अपने english के मार्क्स बताऊँ तो मेरे मार्क्स हमेशा english में 30 में से 25 से अबव ही रहे प्रीलिम्स में, एंड मेन्स में भी हमेशा वो 40 में से 30 के आसपास ही रहे, 28 से 30 के बीच में। तो मेरी english ठीक ठाक थी, मेरी english अच्छी थी, तो इसलिए मैंने कभी ग्रामर नहीं पढ़ी, फिर भी मैंने इन चीज़ों को मैनेज कर लिया। तो सेम चीज़ आप भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको शौक है तो आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं, इसमें कोई भी बुरी बात नहीं है, उल्टा अच्छी बात है कि आप चीज़ों को जानना चाहते हैं, जितना चीज़ों को जानोगे उतना बढ़िया रहता है। तो यस, ये जो बुक है, इस बुक का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप चाहे तो इस बुक को बाय कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो अपने किसी लोकल वेंडर से भी इस बुक को बाय कर सकते हैं, डजेंट मेक अ डिफरेंस। क्योंकि देखो मैंने तो रिव्यू किया है, लेकिन हो सकता है मेरा रिव्यू बायस्ड हो, क्योंकि मैं किरण पब्लिकेशंस का बहुत बड़ा फ़ैन हूँ हमेशा से। लेकिन आप क्या कर सकते हैं, अपने क्या बोलते हैं अमेजोन से ख़रीद सकते हैं, या फिर आप चाहें अगर इसको ट्राई करना चाहते हैं तो किसी भी दुकान पे जाके वहाँ पे देखो, बुक उठाओ, अपने आप देखो कि क्या ये लेने लायक है, लेने लायक नहीं है, और उसके बाद खुद डिसाइड कर सकते हो। ठीक है, तो मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।